Hello friends, government job genuine notification channel पर आपका स्वागत है। सो, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे NET JRF के बारे में। NET क्या है या JRF क्या है, इससे रिलेटेड सारी जानकारी हम इस वीडियो में जानेंगे। हम डिस्कस करेंगे what is NET या JRF, Eligibility क्राइटेरिया, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या रहती है, एज लिमिट क्या है, एग्जाम फीस क्या रहती है, कैटेगरीज वाइज एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, सिलेबस क्या रहेगा एंड क्वालिफाइंग मार्क्स क्या रहते हैं, ये भी कैटेगरीज वाइज मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगी। तो अगर आप NET या JRF के बारे में जानना चाहते हैं, वीडियो को एंड तक पूरा देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, चैनल को subscribe कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस करने से आपको notification टाइम से मिल सकेगा जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूंगी। चलिए अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे what is NET या JRF। NET या JRF क्या है, यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर दूं, जो NET exam होते हैं वो टू टाइप्स के होते हैं। एक तो होता है UGC NET and second होता है CSIR NET। हम यहाँ पर बात करेंगे UGC NET की। UGC NET के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। NET means national eligibility test and JRF का फुल फॉर्म होता है जूनियर रिसर्च फेलोशिप। अब ये एक तरह का एग्जाम है जो यूजीसी के लिए एनटीए के द्वारा कंडक्ट कराया जाता है। It means अगर आप असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं किसी गवर्नमेंट कॉलेज या यूनिवर्सिटी में, या फिर आप research fellow, junior research fellowship means आप रिसर्च फील्ड में जाना चाहते हैं, पीएचडी आप करना चाहते हैं, तब आप NET exam दे सकते हैं। UGC NET exam की बात चल रही है, सो यहाँ पर हम NET exam NTA के द्वारा कंडक्ट कराया जाता है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा। नेशनल लेवल का एग्जाम है, ऑल इंडिया से कैंडिडेट इस एग्जाम में बैठ सकते हैं, ये एग्जाम दे सकते हैं। अब हम बात करेंगे एलिजिबिलिटी की। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रहता है, तो अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो UGC NET के लिए आपका जो क्वालिफिकेशन है वो पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए मिनिमम 55% मार्क्स के साथ। किसी भी स्ट्रीम से आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है तब आप UGC NET exam दे सकते हैं। ये जो परसेंटेज है वो जनरल कैटेगरीज के लिए है। अगर आप रिजर्व कैटेगरीज से बिलोंग करते हैं तो आपकी जो परसेंटेज है मिनिमम 50% होना चाहिए, तभी आप ये एग्जाम दे सकते हैं। अब हम बात करेंगे एज लिमिट की। एज लिमिट क्या होनी चाहिए NET exam के लिए। तो वैसे तो NET exam के लिए किसी भी तरह की कोई अपर एज लिमिट नहीं है, आप कितने भी बार चाहें ये एग्ज़ाम दे सकते हैं, जब तक चाहें ये एग्ज़ाम दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पर कुछ कंडीशंस हैं जिसके अकॉर्डिंगली आप ये एग्ज़ाम देंगे। जैसे कि अगर आप JRF के लिए करते हैं तो यहाँ पर JRF के लिए एज लिमिट रखी गई है thirty years for general categories के लिए, thirty three years for OBC candidate के लिए and thirty five years for SC ST candidate के लिए। अब अगर हम असिस्टेंट प्रोफेसर की बात करें तो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए किसी भी तरह की कोई एज लिमिट नहीं है। इसीलिए मैंने आपसे बोला कि NET exam के लिए कोई अपर एज लिमिट नहीं है। बस अगर आप JRF के लिए करते हैं तभी आपका जो अपर एज है वो thirty and thirty three, thirty five है। लेकिन अगर आप ये जो एज है वो क्रॉस कर जाते हैं तो उसके बाद भी आप एग्ज़ाम दे सकते हैं और असिस्टेंट प्रोफेसर या लेक्चरर आप बन सकते हैं। ओके सो ये एज लिमिट की बात हुई। अब हम बात करेंगे एग्ज़ाम फ़ीस की। आप जो NET exam देते हैं UGC NET exam, इसके लिए आपको एप्लीकेशन फ़ीस पे करनी होती है तो ये फ़ीस क्या रहती है? जनरल कैटेगरीज के लिए ये एक हज़ार होती है, ओबीसी कैंडिडेट के लिए पाँच सौ रुपये एंड एससी एसटी कैंडिडेट के लिए ढाई सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस होती है, जो आपको एग्जामिनेशन फ़ीस है ये आपको पे करनी होती है। ठीक, अब हम बात करेंगे एग्ज़ाम पैटर्न की। एग्ज़ाम पैटर्न किस तरह से रहता है, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं जो एग्ज़ाम है वो दो पेपर होते हैं, इसमें paper first and paper second. Exam आपका ऑनलाइन लिया जाता है, कंप्यूटर बेस्ड रहता है, कंप्यूटर पर ऑनलाइन एग्जाम होगा और ये जो एग्ज़ाम है वो हिंदी एंड इंग्लिश दोनों ही लैंग्वेजेस में आप दे सकते हैं, जिसमें भी आप सूटेबल हो उस लैंग्वेज में आप ये एग्ज़ाम दे सकते हैं। एंड जो क्वेश्चंस आपके आते हैं वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन रहते हैं, एमसीक्यूज टाइप रहते हैं, फोर ऑप्शन आपको दिए जाते हैं। एंड माइनस मार्किंग इसकी अगर हम बात करें तो इसमें कोई भी माइनस मार्किंग या नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। आप अगर आंसर गलत देते हैं तब भी आपका माइनस मार्किंग नहीं होती है, या आप आंसर नहीं देते हैं, छोड़ भी देते हैं तब भी आपका किसी भी तरह का कोई भी मार्क्स माइनस नहीं होता है। और अगर हम एग्ज़ाम की टाइमिंग की बात करें तो तीन घंटे की टाइमिंग रहती है। दो पेपर के लिए आपको तीन घंटे का टाइम दिया जाता है, एमसीक्यूज टाइप्स क्वेश्चन रहते हैं। ठीक है, अब हम बात करेंगे पेपर फर्स्ट और पेपर सेकंड में आपको कितने क्वेश्चंस कितने मार्क के किए जाते हैं। तो जो पेपर फर्स्ट रहता है उसमें आपसे जो क्वेश्चन किए जाते हैं फिफ्टी क्वेश्चंस रहते हैं एंड इसके लिए जो मार्किंग की जाती है वो हंड्रेड मार्क्स के टोटल फिफ्टी क्वेश्चंस हैं। It means आपका जो एक क्वेश्चन रहेगा वो टू मार्क्स का रहता है। ठीक है, एंड जो पेपर सेकंड रहता है उसमें हंड्रेड क्वेश्चन रहते हैं टू हंड्रेड मार्क्स के, तो इसमें भी एक क्वेश्चन टू मार्क्स का रहता है। टोटल थ्री हंड्रेड मार्क्स के वन फिफ्टी क्वेश्चन आपसे किए जाते हैं, जिसके लिए आपको टाइमिंग थ्री घंटे की, थ्री आवर्स की दी जाती है। अब हम जानेंगे पेपर फर्स्ट का सिलेबस क्या रहता है, आपसे किस किस टॉपिक पर किस तरह से क्वेश्चन आपसे किए जाते हैं। तो इसमें जो पेपर फर्स्ट रहेगा उसमें आपसे teaching aptitude, research aptitude, data interpretation, mathematical reasoning and aptitude, logical reasoning, information and communication technology, people development and environment, ये टॉपिक्स हैं जिनको आपको कवर करना होता है, इनसे आपको क्वेश्चन किए जाते हैं। ये एग्जाम नेशनल लेवल का रहता है, थोड़ा हार्ड रहता है, टफ रहता है, इसके लिए आपको तैयारी अच्छे से करनी होगी। वहीं अगर हम पेपर सेकंड की बात करें, पेपर सेकंड में आपका जो सिलेबस है वो क्या रहेगा, किस तरह के क्वेश्चंस रहेंगे, तो इसमें बहुत सारे सब्जेक्ट्स रहते हैं। आपने जिस भी सब्जेक्ट को चूज़ किया है उससे रिलेटेड क्वेश्चन आपसे किए जाते हैं, जिसके हंड्रेड क्वेश्चन, ज़्यादा क्वेश्चन आपका जो भी सब्जेक्ट है उसी से ही किए जाते हैं। सो ये आपके सब्जेक्ट पर डिपेंड करता है, आप जिस भी सब्जेक्ट को चूज़ किया है उस पर आपको अपनी तैयारी करनी होगी, उसी से क्वेश्चन आपके सेकेंड पेपर में आएंगे।
अब हम बात करेंगे क्वालिफाइंग मार्क्स के बारे में। अगर आप ये एग्ज़ाम देते हैं तो आपको कितना परसेंटेज रिक्वायर्ड रहता है इसको क्वालिफाई करने के लिए। तो जनरल कैटेगरीज के लिए है फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट लाना जरूरी है क्वालिफाई करने के लिए। And S C, S T, O B C, P W D candidate के लिए रिलैक्सेशन रहता है थर्टी फाइव परसेंट का। थर्टी फाइव परसेंट आपके दोनों पेपर का मिला करके आपका ये परसेंटेज रिक्वायर्ड है क्वालिफाई करने के लिए। कट ऑफ एक अलग बात है, कट ऑफ कितना जाता है वो एक अलग बात है, लेकिन क्वालिफाई करने के लिए आपका forty five, sorry, forty and thirty five percent आना जरूरी है। अब हम बात करेंगे कि NET exam देने के बाद JRF या असिस्टेंट प्रोफेसर जो बनना चाहते हैं वो किस तरह से सिलेक्ट किए जाते हैं। तो अगर आपकी रैंकिंग अच्छी आती है तो जो टॉप रैंकिंग में जो कैंडिडेट रहते हैं उनको सिलेक्ट कर लिया जाता है JRF के लिए, और JRF के लिए आपको जो स्टिपेंड है वो दिया जाता है, फेलोशिप आपको दी जाती है। ये जब आप JRF रहते हैं तो वहाँ पर आपको थोड़ा कम रहती है, ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड लगभग आपकी रहती है, थर्टी थाउजेंड रहती है। लेकिन जब आप दो साल बाद, जब आप JRF के बाद आप एसआरएफ बनते हैं तो वहाँ पर आपकी जो फेलोशिप है वो बढ़ जाती है और थर्टी फाइव या थर्टी सिक्स थाउजेंड पर मंथ तक ये आपको मिलती है। सो, ये एक अच्छा एक ऑप्शन है आपके लिए। आपको यहाँ पर एक तरह से स्कॉलरशिप मिलती है, आपको अपनी आगे रिसर्च फील्ड में आप जाना चाहते हैं तो वहाँ पर आप अपनी स्टडी कंटिन्यू रखते हैं, रिसर्च करते हैं, तो वहाँ उसके लिए आपको यहाँ पर स्कॉलरशिप गवर्नमेंट की तरफ से दी जाती है। तो इसलिए अगर आप NET exam देना है या आप देना चाहते हैं तो आप ये कोशिश कीजिए तैयारी आपकी अच्छी हो और आप एक अच्छी रैंक आप ला सकें, जिससे आपके पास दोनों ही ऑप्शंस रहते हैं। आप JRF में जा सकते हैं और NET क्लियर करने के बाद आप असिस्टेंट प्रोफेसर भी बन सकते हैं। एंड मैं आपको बता दूं कि ये जो एग्ज़ाम है वो साल में दो बार कंडक्ट कराया जाता है, जून एंड दिसंबर में। तो साल में दो बार ये एग्ज़ाम होता है, आप ये एग्ज़ाम दे सकते हैं। सो ये सारी जानकारी थी UGC NET या JRF से रिलेटेड। अगर आपको ये पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर लीजिएगा। Thank you.